हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Caldikind Plus capsule के बारे में। दोस्तों, कैल्डिकाइंड प्लस एक न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट है जिसका उपयोग हम शरीर में पोषक तत्वों की कमी के इलाज में करते हैं। इसका इस्तेमाल मुख्य रूप से हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी के कारण होने वाली रोगों की समस्याओं में किया जाता है। दोस्तों, यह mankind pharma द्वारा बनाया जाता है। अगर इसके एमआरपी की बात करें तो 10 कैप्सूल के एक स्ट्रिप की कीमत एक सौ रुपये आपको किसी भी मेडिकल या फार्मेसी स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, अब वीडियो में आगे हम Caldikind Plus capsule के कंपोजिशन की बात कर लेते हैं। अब देख लेते हैं इसमें कौन से इंग्रेडिएंट कितनी मात्रा में मिलाई गई हैं। दोस्तों, कैल्डिकाइंड प्लस के एक कैप्सूल में boron 1.5 mg, calcitriol की मात्रा 0.25 माइक्रोग्राम, calcium carbonate इसमें 500 mg पाया जाता है, डोकोसा हेक्सेनोइक एसिड इसमें 60 mg पाया जाता है, इकोसा हेक्सेनोइक एसिड इसमें 90 mg पाया जाता है। इसमें फोलिक एसिड भी पाया जाता है जिसकी मात्रा 400 माइक्रोग्राम होता है और मिथाइल कोबालामिन यानी कि विटामिन बी ट्वेल्व पंद्रह सौ माइक्रोग्राम की मात्रा में पाया जाता है। अब आइए वीडियो में हम इसके इंग्रेडिएंट के खूबियों के बारे में बारी-बारी से देख लेते हैं। दोस्तों, बोरान हमारे शरीर में हड्डियों की मजबूती के लिए जरूरी होता है। जो इसमें पाए जाने वाला calcitriol यानी कि विटामिन डी थ्री होता है वह हमारे हड्डियों को मजबूत बनाता है। दोस्तों, calcitriol एक फैट सॉल्युबल विटामिन है। यह हमारे भोजन से कैल्शियम और फास्फोरस को एब्जॉर्ब कर शरीर में कैल्शियम की कमी को पूरा करता है। अगला इसमें पाया जाने वाला इंग्रेडिएंट है calcium carbonate. Calcium carbonate शरीर के निर्माण और हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करता है। बच्चों को पूर्ण वयस्क ऊंचाई प्राप्त करने में calcium carbonate बहुत ही मदद करता है। इसमें पाया जाने वाला अगला इंग्रेडिएंट है डोकोसा हेक्सोनोइक एसिड यानी कि डीएचए। यह हमारे ब्रेन के फंक्शनल डेवलपमेंट में मदद करता है। न्यूरॉन्स को हेल्दी व मजबूत बनाने में डीएचए बहुत ही वाइटल रोल प्ले करता है। इसमें पाए जाने वाला अगला इंग्रेडिएंट है इकोसा पेंटोनोइक एसिड, जिसको कि omega 3 फैटी एसिड बोलते हैं। दोस्तों, omega 3 फैटी एसिड हमारे शरीर से एक्सेस कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है, जिसकी मदद से ब्लड क्लॉट बनने से रोका जा सकता है और साथ ही बीपी कंट्रोल रहता है। इसमें पाया जाने वाला फोलिक एसिड haemoglobin के बनने में मदद करता है और इसमें पाया जाने वाला मिथाइल कोबालामिन यानी कि विटामिन बी ट्वेल्व हमारे ब्लड सर्कुलेशन को बनाए रखने में और हमारे न्यूरॉन्स और नसों को स्वस्थ रखने में मदद करता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि कैल्डिकाइंड प्लस एक ऐसा कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जो हड्डियों को मजबूत रखता है, खून की कमी को पूरा करता है, न्यूरॉन्स की कमजोरी को भी दूर करता है और साथ ही साथ हमारे बॉडी से एक्सेस कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम करता है। इस तरह से यह हमारे शरीर को संपूर्ण स्वास्थ्य प्रदान करने में मदद करता है। अब आइए वीडियो में हम आगे देख लेते हैं Caldikind Plus capsule के बेसिक उपयोग के बारे में। दोस्तों, इसका इस्तेमाल नर्व डैमेज को रोकने के लिए व हमारे शरीर में हर तरीके के ब्लड सेल्स के निर्माण के लिए इस्तेमाल किया जाता है।
इसके इस्तेमाल से शरीर में कैल्शियम की कमी को पूरा किया जाता है, वह हड्डियां मजबूत रहती हैं। चूँकि यह दवाई हमारे ब्रेन और न्यूरॉन्स को नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, वह हेल्दी बनाता है, इसलिए यह बच्चों में मेमोरी को इम्प्रूव करने में मदद करता है। इसके इस्तेमाल से हमारे शरीर में एक्सेस कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम किया जा सकता है। यह हमारे हार्ट, ब्रेन और नर्वस सिस्टम के स्वास्थ्य को मजबूत बनाता है। इसका इस्तेमाल हड्डियों की कमजोरी, एनीमिया, स्वास्थ्य संबंधी बीमारी, ब्रेन और spinal cord related disorder, heart और किडनी से जुड़े रोग व इम्यून सिस्टम डिसऑर्डर में किया जाता है। अब आइए वीडियो में हम इसके डोजेस की बात कर लेते हैं। दोस्तों, Caldikind Plus capsule का इस्तेमाल हमेशा डॉक्टर के निर्देशानुसार ही करना चाहिए। यूजुअली पोषण की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्टर द्वारा इसकी एक कैप्सूल पर डे प्रिस्क्राइब की जाती है। आप इसका इस्तेमाल खाना खाने के बाद कर सकते हैं। ओवरडोज या फिर सेल्फ मेडिकेशन की स्थिति से हमेशा बचना चाहिए। दोस्तों, अब आइए वीडियो में हम इसके इस्तेमाल के द्वारा होने वाले साइड इफेक्ट की बात कर लेते हैं। दोस्तों, इसके ओवरडोज से या फिर इसमें पाए जाने वाले साल्ट्स के एलर्जी की वजह से इसमें कुछ साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं, जिसमें एनोरेक्सिया यानी कि भूख का कम लगना, नाउजिया एंड वोमिटिंग की शिकायत हो सकती है, डायरिया की शिकायत हो सकती है, सर दर्द हो सकता है, व्यक्ति का वजन अचानक से कम होने लगता है, अत्यधिक थकान देखने को मिलता है, ओवरडोज की वजह से पेट में गैस या फिर कब्ज की शिकायत देखने को मिलती है। अगर ये परेशानी आपको लंबे समय तक दिखाई दे तो इसका इस्तेमाल तुरंत बंद कर दे और अपने डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, अब आइए वीडियो के लास्ट में इसके इस्तेमाल से जुड़ी कुछ सावधानियों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। दोस्तों, अगर इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से आपको एलर्जी है तो यह दवाई तुरंत रोक दें और अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से तुरंत सलाह लें। दोस्तों, प्रेगनेंसी में यह दवा बहुत ही सेफ माना जाता है, लेकिन इस्तेमाल करने से पूर्व अपने डॉक्टर से सलाह अवश्य लें। अगर किसी व्यक्ति को किडनी या लीवर से जुड़ी कोई प्रॉब्लम्स है, वह इसका इस्तेमाल करना चाहता है तो इसके इस्तेमाल से पूर्व अपने डॉक्टर से सलाह अवश्य लें। तो दोस्तों, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।